नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। अपना टॉपिक चल रहा था कार्य एवं ऊर्जा, उसका नेक्स्ट वीडियो आज ये कंप्लीट हो जाएगा। मैंने कहा था दो पार्टों में बनेगा। फर्स्ट पार्ट मैंने करवा दिया और जिसमें मैंने ऊर्जा की डेफिनेशन बता दी, ऊर्जा के प्रकार बता दिए, गतिज ऊर्जा के बारे में मैंने आपसे बात कर ली। आज मैं बताऊंगी स्थितिज ऊर्जा कार्य के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनके, इससे जो बनते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा है किसी वस्तु की स्थिति, यानी कि कोई वस्तु है उस वस्तु की अगर स्थिति में चेंज कर दिया जाए, स्थिति जिसके नाम से आपको पता लग रहा है, यानी कि उसके अगर स्थिति में परिवर्तन होता है और आकार में परिवर्तन होता है, उसकी वजह से उस वस्तु में क्या आ जाती है, कार्य करने की क्षमता आ जाती है, उसे क्या बोलते हैं, वस्तु की स्थितिज ऊर्जा बोलते हैं। स्थितिज ऊर्जा को हम प्रेजेंट करते हैं एम जी एस से। फिर गुरुत्वीय बल, गुरुत्वीय बल होता है पृथ्वी का अपना गुरुत्वीय बल होता है, तो गुरुत्वीय बल जैसे कि सेब का आपने सबने पढ़ रखा है एग्जाम्पल कि सेब जब पेड़ से नीचे गिरता है तो क्या आता है, पृथ्वी की गुरुत्वीय बल की वजह से पृथ्वी के ऊपर न जाके नीचे आता है, वो होता है गुरुत्वीय बल। गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किए गए कार्य के कारण, यानी कि गुरुत्वीय बल के विरुद्ध क्या किया हमने, किसी चीज़ को ऊपर लेके जा रहे हैं, पृथ्वी का गुरुत्वीय बल है तो पृथ्वी क्या नेचर क्या होता है पृथ्वी का कि हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, लेकिन गुरुत्वीय बल के हम क्या जा रहे हैं, विपरीत जा रहे हैं, तो विपरीत जाने के लिए किए जो कार्य किया जाता है, तो विपरीत जाएंगे तो क्या किया जाएगा, बल लगाया जाएगा, यानी कि कार्य हुआ। किए गए कार्य के कारण वस्तु में जो संचित ऊर्जा को गुरुत्वीय ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। तो आपको समझ में आ गया गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा किसे कहा, गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किए गए कार्य के कारण वस्तु में जो संचित ऊर्जा होती है उसे क्या बोलते हैं, उस वस्तु की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। स्थितिज ऊर्जा होती है उसके एग्जाम्पल देखो, इसके एग्जाम्पल ही पूछे जाते हैं कि ये किसका उदाहरण है। तो स्थितिज ऊर्जा के उदाहरण देखो, तना हुआ धनुष, तो हमने क्या किया, धन, धनुष आपने देखा होगा तना हुआ, तो तना हुआ धनुष इसका एग्जाम्पल है स्थितिज ऊर्जा का। संपीड़ित गैस इसका उदाहरण है। ऊंचाई पर स्थित टैंक में एकत्रित पानी इसका उदाहरण है। उठाया गया भार है, खड़ी की कमानी को ऐंठने पर संचित ऊर्जा। स्थितिज और जो गतिज ऊर्जा होती है उनमें पारस्परिक परिवर्तन किस प्रकार से होता है, यानी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है और गति वापस गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है, तो वो किस रूप से होती है। जैसे कि आपने देखा होगा घड़ी का पेंडुलम या फिर कोई दोलन, कोई क्या है दोलक है, वो क्या कर रहा है, दोलक ऐसे होता है किसी भी अपने अपनी दिशा में ऐसे ऐसे घूमता है, वो ये दोलक है तो ये ऐसे घूम रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये अब क्या है, इसका साइलेंट पॉइंट है, यहाँ पे ये रुका हुआ है, ठीक है, ये यहाँ पे रुका हुआ है, यहाँ इस तरफ से जाएगा तब इसकी क्या आएगी, तो इसमें जो गतिज ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा इसकी क्या है, जो मध्य में इसकी गतिज ऊर्जा होगी, देखो समझाती हूँ मैं इसको, ये पेंडुलम है, ठीक है, ये घड़ी का क्या है, पेंडुलम है। पेंडुलम यानी इसको दोलक भी बोलते हैं, ये दोलक है, ये दोलक क्या करेगा, अपनी दोलन गति करता है, तभी तो वो दोलक कहलाएगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है, दोनों साइडों में ऐसे घूमता है, तभी इसका नाम क्या पड़ा, दोलक। और ये जो ये ऐसे घूमता है, इस क्रिया को बोलते हैं दोलन, यानी कि उसमें ये दोनों क्रिया करता है, एक तो गतिज ऊर्जा भी करेगा, स्थितिज ऊर्जा भी करेगा। मैंने आपको गतिज ऊर्जा भी पढ़ा दी, स्थितिज ऊर्जा पढ़ा दी, यानी कि गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का प्रमुख रूप से उदाहरण इंपॉर्टेंट कौन सा हो गया, दोलक हो गया। दोलक क्या करता है, दोलन गति करता है, यानी कि वो इस तरफ इस तरफ जाएगा तब तो वो क्या कर रहा है, कौन सी गति कर रहा है, स्थितिज ऊर्जा इसमें क्या हो रही है, प्रेजेंट दे रहा है, ये दोलक है, स्थितिज ऊर्जा हो रही है। और अगर साइलेंट है, मध्य में है, तब उसमें कौन सी गति हो रही है, गतिज ऊर्जा। यानी कि अगर वो दोलक अपनी सर्वाधिक ऊंचाई, यानी कि दोलक क्या होगा, एक उसका प्रेजेंट आ जाएगा कि उसके बाद में क्या आएगा, वापस नीचे आएगा वो, यानी कि ये अंतिम स्थान है जहाँ उससे ऊपर ये नहीं जाएगा। तो यानी सर्वाधिक ऊंचाई पर वहाँ पे, और सर्वाधिक ऊंचाई पे क्या रहेगा, उसकी जो कुल ऊर्जा रहेगी वो कुल ऊर्जा क्या कहलाती है, उसकी स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। और वापस वो अपनी जगह पे आता है, यानी कि यहाँ से गया फिर यहाँ से जाके वापस यहाँ आया, तो ये जो मध्य की जो स्थिति होती है इसकी, इसको बोलते हैं गतिज ऊर्जा। यानी कि दोलक, जो दोलक होता है वो कौन सी गति करता है, दोलन गति करता है। और इसमें क्या पाई जाती है, गतिज और स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है, यानी कि ये दोनों क्या है, आपस में परिवर्तित होती रहती है, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा में। एग्जाम्पल देखो, दस के जी द्रव्यमान की एक वस्तु को धरती से छः मीटर की ऊंचाई पर तक हमने क्या गया है, उठाया गया है। एक वस्तु में विद्यमान ऊर्जा का परिकलन कीजिए, यानी कि उसमें कितनी ऊर्जा परिकलन है। वस्तु का द्रव्यमान इसमें कितना हो गया, एम बराबर क्या हो गया, दस के जी, और विस्थापन यानी कि उस हमने उसको कितना उठा लिया है, छः मीटर। गुरुत्वीय त्वरण यानी जी इसमें दिया हुआ है नौ पॉइंट आठ। स्थितिज ऊर्जा का हमने सूत्र अभी पढ़ा है, मैंने बताया स्थितिज ऊर्जा एम जी एच, तो इसको दस गुणा नाइन, नाइन पॉइंट आठ गुणा छः होगा, तो इसका आंसर क्या आ गया, पाँच सौ अट्ठासी जूल आ गया। ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल है। ऊर्जा का रूपांतरण, यानी इसमें जो ऊर्जा का किस रूप से कौन सा क्या उपकरण है वो रूपांतरण करता है, उसके बारे में भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें आपको बताती हूँ मैं। ऊर्जा का रूपांतरण उपकरण या ऊर्जा का रूपांतरण, यानी कि इस तरफ जो लिखे हुए हैं वो तो उपकरण है, और वो ये जो उपकरण है वो किस ऊर्जा का रूपांतरण करते हैं, किस रूप में करते हैं, वो इसमें लिखा हुआ है। तो उपकरण सबसे पहले सोलर सेल, सोलर सेल है वो प्रकाश ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। यानी सोलर सेल जो आपने अभी देखे होंगे, अभी तो सभी गाँव में भी लगे हुए हैं, जो सोलर प्लांट लगाए रहते हैं, सोलर की प्लेट है, सोलर की लाइटें, वो क्या करती है, प्रकाश से ऊर्जा ग्रहण करती है और उसमें क्या करती है, हमें प्रकाश देती है, यानी विद्युत ऊर्जा में क्या कर दिया, रूपांतरण हो गया। डायनेमो, डायनेमो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। विद्युत मोटर होती है वो विद्युत ऊर्जा को क्या करती है, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। माइक्रोफोन, माइक्रोफोन होता है जो ध्वनि ऊर्जा होती है उसको क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। लाउड स्पीकर होता है वो विद्युत ऊर्जा को क्या करेगा, ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करेगा। सितार, सितार होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को क्या करेगा, ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करेगा। बल्ब, ट्यूब लाइट और हीटर का जलना, ये सभी क्या करते हैं, विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं।
मोमबत्ती का जलना, ये रासायनिक ऊर्जा को क्या करती है, रसायनों केमिकल से तो बनती है मोमबत्ती, यानी रासायनिक ऊर्जा को उसने क्या किया, प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में क्या किया, रूपांतरित किया। कोयले का जलना, कोयले का जलना है वो रासायनिक ऊर्जा को क्या करती है, उसमें ऊर्जा में रूपांतरित करती है। विद्युत सेल, विद्युत सेल है वो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करती है, रूपांतरित करती है। इंजन ऊष्मा ऊर्जा को क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है। प्रकाश विद्युत सेल, प्रकाश विद्युत सेल है वो प्रकाश ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम, देखो सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा हमें सबको पता है किससे प्राप्त होती है, सूर्य से प्राप्त होती है। जैसे कि सूर्य से प्राप्त होती है हमें सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा का जो जो ऊर्जा का संरक्षण नियम है उसके बारे में भी पूछा जाता है कि ऊर्जा का संरक्षण नियम क्या है। तो इसके अनुसार ऊर्जा केवल एक रूप से क्या होती है, दूसरे रूप में रूपांतरित हो सकती है और न तो इसकी उत्पत्ति होती है और न ही इसका विनाश होता है। और ये ऊर्जा का संरक्षण जो नियम दिया हुआ है ये क्या है, सर्वमान्य है। इसके बाद में इसका ऊर्जा संरक्षण का कोई न न इसके बारे में कोई आलोचना हुई है। तो ऊर्जा संरक्षण का नियम ये कहता है कि ऊर्जा केवल क्या है, एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित हो सकती है, यानी कि परिवर्तित क्या हुई, इसका रूप चेंज हो सकता है, नहीं इसकी उत्पत्ति कर सकते हैं और नहीं इसका क्या किया जा सकता है, विनाश किया जा सकता है। सिर्फ इसकी जो रूप है वो उसको चेंज कर सकते हैं, यानी कि ऊर्जा के रूप में, विद्युत के रूप में, यांत्रिक के रूप में, इस रूप में ऊर्जा हमें अलग अलग रूप से प्राप्त होती है। तो उसमें क्या हुआ, रूप चेंज हुआ है, इसके में उसको हम ऊर्जा को बना नहीं सकते और नहीं इसका क्या कर सकते हैं, विनाश करते हैं, यानी ऊर्जा को हम रूपांतरित कर सकते हैं। ये बोलता है ऊर्जा का संरक्षण का नियम। रूपांतरण के पहले व रूपांतरण के पश्चात कुल ऊर्जा सदैव क्या रहती है, अचल रहती है। ठीक है, यानी कि ऊर्जा क्या रहेगी, हमेशा अचल रहेगी रूपांतरण से पहले और रूपांतरण के पश्चात। ऊर्जा संरक्षण का नियम प्रत्येक स्थिति तथा सभी प्रकार के रूपांतरणों में क्या पाया जाता है, मान्य होता है, यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम मान्य है। स्थितिज ऊर्जा, ये ऊर्जा संरक्षण का नियम कहता है कि स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा वो दोनों क्या है, अचर है, क्योंकि यहाँ पे क्या पाई जाती है, स्थितिज ऊर्जा भी पाई जाती है और गतिज ऊर्जा, इन दोनों को भी अगर हम मिलाएं तो भी क्या रहेगी, ऊर्जा क्या हमेशा क्या रहती है, अचर रहती है। तो अगर ऊर्जा के आ जाए कि ऊर्जा क्या है, तो ऊर्जा क्या है, एक अचर है, हमेशा अचर रहती है ऊर्जा। इसका जो इसको हम मिलाएंगे ये इनके स्थितिज ऊर्जा को हम एम जी एस से और गतिज ऊर्जा का एक बटे दो एम we square से करते हैं, तो ये क्या हो गया, अचर आ गया। तो इसमें ऐसा लिखा हुआ मिलेगा आपको, अगर क्वेश्चन आता है तो स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा, तो कुछ भी आ जाएगा तो उसमें अचर भी लिखा हुआ गया तो आंसर होगा अचर। और उसी प्रकार से इनका इनका जो हम इनको शो करते हैं वो अगर दिया हुआ रहेगा तो भी क्या आएगा, अचर आएगा। ये इसको हम स्थितिज ऊर्जा ऊर्जा को इससे प्रेजेंट करते हैं, गतिज ऊर्जा को ऐसे लिखते हैं, तो अगर ये इनका सूत्र के हिसाब से आता है तब भी क्या आएगा, अचर आएगा। ये आप ध्यान रखना दोनों चीज़ें। शक्ति क्या होती है, विज्ञान के अनुसार अगर शब्द को हम देखें, यानी विज्ञान के अनुसार हम देखते हैं शक्ति को, तो शक्ति क्या है, जैसे कि मोटर और पंप इंजन है, उसको हम शक्ति को नाम लेते हैं कि उनमें क्या होती है, शक्ति होती है। जैसे कि एक पानी की टंकी है, ठीक है, ये एक घर है, घर के ऊपर पानी की टंकी बनी है और उसके बोतल पे भी क्या बनी हुई है, एक पानी की टंकी बनी है, ये काफ़ी बड़ी है। अब इसको यहाँ से यहाँ ले जाना है, पानी के लिए हम डेली काम में लेते हैं, तो पानी ये जब हम चलाते हैं तो मोटर चलाते हैं तो मोटर से जल यहाँ क्या हो जाता है, ऊपर वाले टंकी में भर जाता है। ये इसका शक्ति का उदाहरण है, सबसे इंपॉर्टेंट मोटर। मोटर और पंप इंजन क्या है, शक्ति का उदाहरण है। शक्ति वह माप है, ठीक है। अब इसके अनुसार देखो, वो जो मैंने डायग्राम अभी बताया ना, इसको आपको समझाया कि इस प्रकार से किस किस पावर से टंकी में पानी चढ़ता है, तो उस पर देखो शक्ति वह माप है जो यह बताती है कि कार्य कितनी शीघ्रता या कितनी विलंबता से किया जाता है। यानी कि एक मोटर के द्वारा अगर हम बोतल से, ये घर है, घर के ऊपर टंकी है, यहाँ से पानी है, हमने क्या किया, मोटर से आधे घंटे में काम हो गया कंप्लीट अपना, यानी टंकी एक हज़ार लीटर की पूरी कंप्लीट टंकी भर गई। अगर हम वही काम, अगर हम यहाँ पे सीढ़ियाँ लगे हुए हैं, यहाँ पे सीढ़ियाँ यहाँ से चढ़ के अगर हम करते हैं तो लगभग शायद दो तीन घंटे हमें लगातार लग जाएंगे अगर हम कंटिन्यूस लगे रहें तो उसको भरने में। यानी कि शक्ति क्या होती है, शक्ति वह माप है जो ये बताती है कि कार्य कितनी शीघ्रता से या कितनी विलंबता से किया जाता है। यदि टी समय में, ये इसका एग्जाम्पल है, इसको इससे आपको और अच्छी तरह से समझोगे कि यदि टी समय, समय किसे रिप्रेजेंट किया गया टी से, और उसमें क्या किया गया, कार्य होता है वॉट में, तो वॉट कार्य होता है, तो शक्ति पी की परिभाषा इसमें ये होगी कि शक्ति क्या होगा, शक्ति कार्य किया गया है और कितने समय में किया गया है, यानी कि कार्य तो आएगा ऊपर और समय आएगा नीचे, यानी कि कितना तो कार्य किया और कितना समय लगा, यानी पी बराबर क्या हो गया, डब्ल्यू अपॉन टी हो गया। शक्ति का मात्रक होता है वो वाट होता है। ये जो वाट है शक्ति का मात्रक, ये पहले जो जेम्स वाट थे सत्रह सौ छत्तीस से लेकर अठारह सौ उन्नीस तक ये इनका काल रहा, यानी कि सत्रह सौ छत्तीस में पैदा हुए और इनका इंतकाल हो गया था अठारह सौ उन्नीस में। इनके जो सम, इनके सम्मान में ही रखा गया था ये इसका जो शक्ति का मात्रक वाट, जो एक वाट बराबर कितना होता है, एक जूल पर अपॉन वन सेकेंड, यानी कि एक जूल पर सेकेंड होता है। तो यानी इस शक्ति का एक वाट किसके बराबर होता है, शक्ति का एक जूल पर सेकेंड के बराबर होता है। यदि कोई मशीन किसी नियत कार्य को किसी दूसरी मशीन की तुलना में, यानी कि एक मशीन है, एक नियत कार्य को किसी दूसरी मशीन की तुलना में क्या करती है, वो आधे समय में कर लेती है, तो पहली मशीन की शक्ति दूसरी मशीन की शक्ति की दोगुनी होगी। तो क्या होगी, तो शक्ति क्या हो, दोगुनी होगी, क्योंकि वो अपने क्या काम को क्या कर रही है, हाफ समय में कर रही है। इसको दोबारा देखो, यदि कोई मशीन किसी नियत कार्य को किसी दूसरी मशीन की तुलना में क्या करती है, आधे समय में पूरी कर लेती है, तो हमें क्या पता, पता चला कि जो पहली मशीन थी वो दूसरी मशीन की शक्ति की क्या है, दोगुनी है, तभी तो वो क्या करेगी, आधे समय में भी उसका क्या कर लेगी, अपना कार्य पूर्ण कर लेगी। जो शक्ति होती है उसको क्या करते हैं, कभी कभी एक किलोवाट, किलोवाट से भी नापते हैं, तो एक किलोवाट कितना बराबर होता है, एक हज़ार वाट के बराबर होता है। शक्ति का जो मात्रक होता है वो तो हम देखते हैं कि अब जो हम शक्ति को देखते हैं तो सिर्फ किससे लिखते हैं, वाट से लिखते हैं, लेकिन दैनिक जीवन में प्राय इसको किलोवाट और मेगावाट में भी प्रेजेंट किया जाता है, यानी कि ऐसे भी लिखते हैं किलोवाट और मेगावाट भी लगाते हैं आगे। पहले शक्ति का मात्रक था अश्व शक्ति, यानी हॉर्स पावर एचपी। अभी भी जब हम किसी भी दुकान पे या फिर किसी भी चीज़ को अगर हमें पानी की सपोज करो पानी की मोटर लेते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि ये कितने एचपी की है, डेढ़ एचपी की है, दो एचपी की है, किस एचपी की है, तो अभी भी एचपी का प्रयोग होता है। लेकिन अब जो शक्ति का मात्रक क्या है, वॉट है। पहले क्या था, अश्व शक्ति, एचपी से हम इसको प्रेजेंट करते थे, जो क्या थी, एक अश्व शक्ति बराबर किसके थी, सात सौ छियालीस वोट के बराबर थी। ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक, ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक वो तो क्या था, वाट था। अब ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक क्यों आया कि ये तो काफ़ी कम क्वांटिटी के लिए बनाया गया था कि ऊर्जा अगर कम मात्रा में हो रही है तब इसका प्रयोग किया जाता है वाट का, लेकिन अगर ऊर्जा का व्यवसायीकरण हो तब इसको किस रूप से रिप्रेजेंट किया जाएगा, उसको बोलते हैं व्यवसायिक मात्रक, यानी कि व्यवसाय के लिए उसका प्रयोग हो रहा है तब उसमें ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक होगा किलोवाट प्रति घंटा, यानी के डब्ल्यू एच से हम क्या कर सकते हैं, इसको रिप्रेजेंट किया जाता है व्यवसायिक मात्रक। तो ऊर्जा का ऐसे मात्रक आता है, अगर व्यवसायिक नहीं लिखा हुआ आता है तब तो इसका मात्रक क्या होगा, वॉट होगा। अगर ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक पूछा जाता है तो किलो किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच, ये दोनों आपको याद रखने, कोई सा भी पूछ सकता है, किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच भी आ सकता है, के डब्ल्यू एच भी आ सकता है, किलोवाट घंटा भी। एक किलोवाट घंटा होता है वो किसके बराबर होता है, एक डब्ल्यू एच, यानी कि तीन पॉइंट छः गुणा दस, दस की घात छः जूल के बराबर होता है ये एक किलोवाट घंटा। घरों में एक महीने में, जैसे कि अपने घर में जब यूनिट ली जाती है तो यानी घरों में एक महीने में उपयोग की गई विद्युत ऊर्जा की जो यूनिट है वो ये एक यूनिट किसके बराबर होती है, एक किलोवाट पर घंटा की, एक किलोवाट सॉरी घंटा के बराबर होती है एक यूनिट। यानी कि जो हमारी जो बिल बन के आता है वो यूनिट में आता है तो एक यूनिट किसके बराबर होती है, एक डब्ल्यू एच के बराबर होती है, एक किलोवाट घंटा के बराबर होती है। अब इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन देखते हैं। ऊर्जा का मात्रक, ऊर्जा का मात्रक होता है वाट सेकंड होता है। स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु की गतिज ऊर्जा का मान हमेशा क्या होता है, यानी स्वतंत्रता पूर्वक क्या हो रही है, वस्तु गिर रही है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, हमेशा बढ़ती रहेगी, यानी बढ़ता रहता है गतिज ऊर्जा का मान। एम द्रव्यमान का पत्थर मुक्त रूप से डी दूरी तक गिरता है तो इसकी गतिज ऊर्जा का मान क्या होगा, तो एम जी डी होगा। एक वस्तु का द्रव्यमान आधा तथा वेग दुगुना कर दिया जाए, यानी कि वस्तु के द्रव्यमान को हमने क्या कर दिया है, आधा कर दिया है और वेग को क्या कर दिया है, दोगुना कर दिया है, तो इसकी गतिज ऊर्जा का मान पहले की अपेक्षा क्या हो जाएगा, तो गतिज ऊर्जा का भी मान क्या हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा। यानी कि स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों क्या हो रही है, बराबर हो रही है, तो वेग भी क्या होगा, दोगुना होगा। बंदूक से दागी गई गोली में ऊर्जा होती है तो उसके वेग एवं द्रव्यमान के कारण होती है बंदूक में दागी गई जो गोली है उसमें ऊर्जा। किसी गेंद को पृथ्वी तल से वी वेग से ऊपर फेंकते हैं तो उसमें केवल स्थितिज ऊर्जा होती है जब वह क्या होगी, अधिकतम ऊंचाई पर पहुंच जाती है। यानी कि उसमें मैंने आपको बताया एक दोलक, ये उसमें दोलक का उदाहरण है, ये अपने क्या है, यहाँ पे क्या थी, स्थितिज ऊर्जा थी और यहाँ पे क्या है, गतिज ऊर्जा, यानी कि अधिकतम दूरी पे होगी तब उसमें क्या होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है। गतिज ऊर्जा का मान निर्भर करता है तो द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है गतिज ऊर्जा का मान।
अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है गैस में तो क्या होती है, ठोस की अपेक्षा अधिक होती है, गैस में सबसे अधिक होती है। द्रव्यमान में ठोस से अपेक्षा थोड़ी ज़्यादा होती है और गैस में क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है। ठोस में क्या होती है, क्योंकि अणु है, अणु को अगर ठोस है, ठोस में उसमें क्या होते हैं, अणु पास पास होते हैं तो उनमें क्या होगी गति करने की, यानी कि एक पात्र में ठोस भरा हुआ है तो उसमें क्या होगा, अगर हम अणु देखेंगे तो अणु बिल्कुल पास पास है तो उनमें क्या है, कोई भी गति नहीं है। द्रव्य में थोड़े दूर दूर होते हैं तो थोड़ी और है, गैस में सर्वाधिक होते हैं, बिखरे हुए रहते हैं अणु। तो अणुओं की गतिज ऊर्जा गैस में ठोस की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है। इसमें से क्वेश्चन आएंगे, जैसे मैंने आपको।